हे फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं E C S T ten series के जो नेक्स्ट मुकाबला खेला जाएगा दोस्तों आज 12:45 में ये सीरीज स्टार्ट हो रहा है दोस्तों। पहला मुकाबला होने वाला है, ठीक है। पहला मुकाबला BRN versus PCC के खिलाफ ये मैच होगा। और इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको दोनों ही टीमों की पूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा बैटिंग ऑर्डर के साथ, कौन से खिलाड़ी का रिकॉर्ड किस प्रकार है दोस्तों, E C S T ten में दोस्तों कितने मैचेस खेले हैं, कितने रन्स बनाए हैं, कितने विकेट्स निकाले हैं, टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड्स क्या है, सारी डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूं। तो ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा भाइयों, एक बार इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करना पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना भाइयों, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक बार लाइक करके भी हमें आप सपोर्ट कर सकते हो। सबसे ज़रूरी दोस्तों फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर लो। कैसे ज्वाइन कर पाएंगे, यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। जैसे ही मोर के ऑप्शन पे आप क्लिक करते हैं दोस्तों आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस प्रकार से हो जाएगा। ये जो टॉप में आप लिंक देख रहे हैं ये मेन चैनल का लिंक है। आफ्टर टॉस अगर कोई भी चेंजेस होता है दोस्तों तो फिर फाइनल टीम आपको इसी ग्रुप में मिलेगा। तो एक बार ज्वाइन करके रख लेना भाई, जैसे लिंक पे आप क्लिक करेंगे ना नीचे आपको ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, एक बार आपको ज्वाइन हो जाना है। बाकी जो नीचे आप देख रहे हैं दोस्तों ये Backup Channel का लिंक है। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे विकेट कीपर से। यहाँ पे जो खेलेंगे BRN के टीम की तरफ से, उससे पहले एक बार पिच रिपोर्ट आप देख ले। 12:45 में ही मुकाबला होगा, ठीक है। स्कोर पे फील्ड में ये मुकाबला होने वाला है। पिच बिहेवियर देखोगे तो बैलेंस से लगभग 100 रन के आसपास स्कोर बनेंगे दोस्तों, और इस ग्राउंड पे पेसर्स को सपोर्ट मिल रहा है, ये चीज़ भी ध्यान रखना, ठीक है। हल्का क्लाउडी रहेगा इस ग्राउंड पे। अब देखो BRN के विकेट कीपर में देखेंगे वरुण मेहता, जो कि टी टेन फॉर्मेट में 24 मैच के अंदर 138 रन इनके नाम, और E C N T ten में देखोगे 4 मैच के अंदर 28 रन है। तो विकेट कीपर में ये खिलाड़ी तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ही। बाकी मोहम्मद रतुल, इनको ड्रॉप करना है, इनका रिकॉर्ड्स है नहीं, ठीक है। बैटिंग में देखोगे दोस्तों आशीष मट्टा, जो कि 11 मैच के अंदर 185 रन बना के 2 विकेट है, और E C N T ten में एक मैच के अंदर 6 रन बनाए हुए हैं। डेलन स्टैलिन, जो कि यहाँ पे 34 मैच के अंदर 520 रन बना के 2 विकेट है, और टी ट्वेंटी में 16 मैच के अंदर चार सौ तिरानवे रन स्कोर किया हुआ है। तो ये, ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आशीष मेहता से, आशीष मत्ता से भी ज़्यादा बेटर ये आपको लग रहा है, देख सकते हो दोस्तों। इनका स्टैट्स भी बढ़िया है, अच्छा रन्स बनाए हुए हैं। बाकी ये मतलब टीम के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग करेंगे। अगर आप इनका मतलब स्ट्राइक रेट देखोगे तो काफ़ी बढ़िया है, 11 मैच के अंदर एक सौ पचासी रन है। अली कशिफ 21 मैच के अंदर 187 रन प्लस 9 विकेट्स है, और E C N T ten में नौ मै, तीन मैच के अंदर 39 रन बना के 2 विकेट्स हैं। और दोस्तों जनाका में देखेंगे 13 मैच के अंदर दोस्तों 11 रन स्कोर किया हुआ है। ई सी एल में देखेंगे 4 मैच के अंदर 21 रन है। ऑलराउंडर में नवीद अहमद, जो कि चालीस मैच के अंदर एक सौ छप्पन रन बना के 25 विकेट है, और टी ट्वेंटी में 32 मैच के अंदर 86 रन बना के 27 विकेट्स हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है। सुरेश रमारियो, जो कि 16 मैच के अंदर 49 रन बना के दोस्तों 13 विकेट है, और E C N T ten में 4 मैच के अंदर 7 रन बना के 3 विकेट। रियाज अफरीदी, जो कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सत्रह मैच के अंदर दो सौ चौदह रन बना के आठ विकेट और टी ट्वेंटी में दो मैच के अंदर बारह रन बना के एक विकेट। और राहत अली बीस मैच के अंदर एटी वन रन बना के चौबीस विकेट है, टी ट्वेंटी में एक मैच के अंदर नौ रन बना के एक विकेट्स। अब बॉलिंग में देखा जाए दोस्तों अरुण कुमार 24 मैच के अंदर 104 रन बना के 14 विकेट्स निकाले हुए हैं और ई सी एन टी टेन में पाँच मैच के अंदर 15 रन बना के तीन विकेट्स हैं। संदीप तिवारी 29 मैच के अंदर दो रन बना के 26 विकेट है और ई सी एन टी टेन में सात मैच के अंदर दो रन बना के नौ विकेट। बाकी यहाँ पे नीरज मिश्रा आठ मैच के अंदर तीन विकेट है और ई सी एस में आठ मैच के अंदर तीन विकेट। बाकी सत्यजीत का रिकॉर्ड देखोगे पचपन मैच के अंदर पाँच सौ छियासी रन बना के तैंतालीस विकेट है दोस्तों। टी ट्वेंटी में नौ मैच के अंदर सत्ताईस रन बना के चार विकेट। तो ये सारे स्टैट्स है दोस्तों बी आर एन की, आप यहाँ पे रिकॉर्ड्स दे सकते हैं टी टेन टी ट्वेंटी दोनों ही फॉर्मेट का। आप पीसीसी के टीम की तरफ से देखेंगे हिलाल अहमद जो कि 45 मैच के अंदर 296 रन स्कोर किया हुआ है, टी ट्वेंटी में 15 मैच के अंदर 131 रन है। बाकी यहाँ पे सुदीता का रिकॉर्ड 21 मैच के अंदर 30 रन बना के एक विकेट और ई सी एस टी टेन में पाँच मैच के अंदर एक एक रन बनाए हुए हैं। तो यहाँ पे विकेट के बारे में आप हिलाल अहमद को ट्राई करना जो कि काफ़ी बढ़िया इनका रिकॉर्ड है दोस्तों टी टेन टी ट्वेंटी दोनों में। बाकी संतोष को ड्रॉप करेंगे, शरण इकचालीस मैच के अंदर 507 रन बना के आठ विकेट और टी ट्वेंटी में छः मैच के अंदर तैंतीस रन। बाकी आदित्य, तो जो थॉमस, रजत और यहाँ पे सुदीप, इन चारों को ड्रॉप करेंगे, ठीक है। अब ऑलराउंडर में देखेंगे दोस्तों ऋतिक तोमर, क्योंकि बैटिंग में देखोगे दोस्तों एस पी सी सी के उतना मजबूत है नहीं, यहाँ पे आप शरण को देख सकते हैं दोस्तों, लेकिन हाँ ऑलराउंडर में एक से एक भरपूर मतलब बेहतरीन प्लेयर है। जैसे कि ऋतिक तोमर इकचालीस मैच के अंदर सात सौ चौवन रन बना के इक्कीस विकेट, टी ट्वेंटी में सोलह मैच के अंदर एक सौ पचहत्तर रन बना के नौ विकेट्स हैं। बाकी यहाँ पे दोस्तों सब टीवीजी का रिकॉर्ड देखोगे तो 67 मैच के अंदर तेरह सौ पंचानवे रन प्लस तैंतालीस विकेट है। टी ट्वेंटी में इकतीस मैच के अंदर ग्यारह सौ उनपचास रन बना के बारह विकेट। सुदेश चौवन मैच के अंदर चौदह सौ दो रन बना के दोस्तों बत्तीस विकेट है। टी ट्वेंटी में चौंतीस मैच के अंदर सात सौ तैंतालीस रन बना के तेईस विकेट। नीम लाला जो कि नौ मैच के अंदर तीन सौ चौवालीस रन बना के छः विकेट है और ई सी एस में नौ मैच के अंदर तीन सौ चौवालीस रन बना के छः विकेट है। अरुण अशोकन 45 मैच के अंदर सात सौ इकहत्तर रन बना के बारह विकेट है और टी ट्वेंटी में इकतीस मैच के अंदर छः सौ पचपन रन बना के बीस विकेट निकाले हुए हैं। कुशाल मेंडन जो कि तैंतीस मैच के अंदर दो सौ बीस रन बना के आठ विकेट है और टी ट्वेंटी में सोलह मैच के अंदर वन नाइन्टी थ्री रन बना के नौ विकेट्स निकाले हुए हैं। अब बॉलिंग में देखोगे शमीरा को ड्रॉप करेंगे और नवीन 28 मैच के अंदर 126 रन बना के 19 विकेट निकाला हुआ है। ई सी एन टी टेन में पाँच मैच के अंदर 40 रन बना के तीन विकेट है। क्यूर मेहता जो कि दोस्तों सत्ताईस मैच के अंदर ग्यारह रन बना के चौदह विकेट है और टी ट्वेंटी में तीन मैच के अंदर एक रन बना के छः विकेट है। बाकी समित पटेल सैंतीस मैच के अंदर बहत्तर रन बना के तेईस विकेट्स निकाले हुए हैं और टी ट्वेंटी में दस मैच के अंदर दो रन बना के छः विकेट है। बाकी यहाँ पे डेविडसन रमाली जो कि चार मैच के अंदर ग्यारह रन बना के दो विकेट है और ए सी एस में ये चार मैच के अंदर ग्यारह रन बना के दो विकेट। तो ये सारे स्टेट्स देख सकते हो बी आर एन और पी सी सी के सारे रिकॉर्ड्स है दोस्तों, टी टेन टी ट्वेंटी दोनों ही फॉर्मेट का आप रिकॉर्ड्स देख सकते हैं। चलिए अब टीम की ओर आगे बढ़ते हैं।
शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से। एच अहमद पीसीसी के टीम की तरफ से ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मैंने आपको रिकॉर्ड्स में बताया पीसीसी के टीम की तरफ से ये स्टैट्स इनका आप देख सकते हो, टी टेन हो चाहे टी ट्वेंटी हो, काफ़ी बढ़िया खेले हुए हैं। तो विकेट कीपर में इनको ट्राई करना है। बैटिंग में तीन बैट्समैन, जिसमें से बी आर एन के टीम की तरफ से दो खिलाड़ी को लिया हुआ है और एस रामाकृष्णा को ट्राई किया हुआ है पीसीसी के टीम की तरफ से, ये इंपॉर्टेंट है। तो ओवरऑल देखोगे ये तीन बैट्समैन आपके टीम के अंदर होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। ऑलराउंडर में देखेंगे तो चार ऑलराउंडर को लिया हुआ है एन अहमद और पीसीसी के दोस्तों तीनों प्लेयर। ओवरऑल देखोगे तो ये चारों ऑलराउंडर प्लेयर को मैंने ट्राई किया हुआ है जो बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करेंगे दोस्तों और काफ़ी बढ़िया रिकॉर्ड्स भी है। बाकी एस रमरियो, सी पटेल, के भरद्वाज, ए अशोकन, ये इनका स्टेट्स तो बेहतर हैं, लेकिन अभी खेलने के थोड़ा कम चांस है। लाइनअप के बाद पता चल जाएगा, अगर ये खेलते हैं तो टीम में जरूर ट्राई करेंगे। बाकी बॉलिंग से तीन बॉलर को मैंने लिया हुआ है, एस तिवारी, ए कुमार और यहाँ पे दोस्तों एस का एस सेन गुप्ता को ट्राई किया हुआ है। आप टीम प्रीव्यू देख सकते हैं, जिसमें से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए ये दोनों प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो कि काफ़ी अच्छा इनका रिकॉर्ड्स है, लेकिन यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं। आर टोमर भी अच्छा खेल सकते हो दोस्तों, डिस्टेंट को भी ले सकते हो आप, या फिर इनको भी ले सकते हैं। तो तीनों खिलाड़ी आपके पास एक अच्छा चॉइस है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए। तो दोस्तों इस टीम को ना भी आप सेव कर लो और लाइनअप का वेट करना, अगर एक दो प्लेयर चेंज होता है तो फाइनल टीम टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाएगा। बाकी दोस्तों वीडियो को लाइक करके सपोर्ट जरूर करना। मिलते हैं बहुत जल्द अगला वीडियो में। धन्यवाद।